बिहार के सहरसा, कटिहार और पूर्णिया रेलखंड के यात्रियों के लिए बड़ी खबर निकल के सामने आ चुकी है। इस वीडियो के माध्यम से अब तक का सबसे लेटेस्ट जानकारी हम आपको देंगे। इस वीडियो को शुरू करते हैं, उससे पहले हमारे चैनल को नहीं किया सब्सक्राइब तो कर लें सब्सक्राइब। बिहार के सहरसा से पूर्णिया होते हुए कटिहार तक अगले महीने से इलेक्ट्रिक ट्रेन दौड़ने लगेगी। पूर्व मध्य रेलवे के प्रिंसिपल चीफ इंजीनियर ने सोमवार को नए विद्युतीकृत बनमनखी पूर्णिया कोर्ट रेलखंड का निरीक्षण किया है। रेल विद्युतीकरण कार्य से संबंधित हर पहलू की उन्होंने स्थलीय निरीक्षण की। इसके बाद अब इस रूट पर ट्रेन को चलाने की हरी झंडी भी दिया गया है। निरीक्षण के दौरान उन्हें कुछ कमी दिखा, उसे सुधार करने का निर्देश दिया गया। मिली जानकारी के अनुसार बताए गए कुछ कमियों को दूर करते हुए प्रिंसिपल चीफ इंजीनियर ने नए विद्युतीकृत रेलखंड बनमनखी पूर्णिया कोर्ट के बीच इलेक्ट्रिक ट्रेन चलाने की अनुमति भी दी है। समस्तीपुर मंडल के डीआरएम बताते हैं कि बनमनखी पूर्णिया कोर्ट रेलखंड पर विद्युतीकरण कार्य का पूर्व मध्य रेलवे के प्रिंसिपल ने निरीक्षण किया। उसके बाद सहरसा से मधेपुरा, बनमनखी, पूर्णिया होते हुए कटिहार तक इलेक्ट्रिक इंजन लगकर ट्रेन चलेगी, जिससे डीजल इंजन से चलने वाली व्यवस्था खत्म हो जाएगी और इसमें पैसेंजरों के लिए समय की बचत होगी। ट्रायल सफल रहा और 100 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से ट्रेन दौड़ाई गई। निरीक्षण के दौरान उनके साथ कई बड़े अधिकारी मौजूद थे। आपको बता दें कि अब इस रूट पर लगभग विद्युतीकरण का काम कंप्लीट हो चुका है और ऐसे में अब अगला महीना से हो सकता है कि इस रूट पर इलेक्ट्रिक इंजन से ट्रेन भी चलाई जा सके। जिन ट्रेनों का संचालन पहले चरण में देखने को मिलेगा उनकी लिस्ट रेलवे जारी करेगा और नए वीडियो में हम उन ट्रेनों की लिस्ट भी आपको बताएंगे। यह वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में हमें बताएं। साथ ही इस वीडियो को करें शेयर नई ट्रेनों के अपडेट के लिए।